स्मायरा का बड़े तब तक चलता रहेगा जब तक गिफ्ट सभी भेज नहीं देते हैं किसकी तरफ से है वो स्मायरा आपको बताएगी मेरे दादू के तरफ से क्योंकि स्मायरा के दादू पंजाब में है हमारी फैमली यहाँ पे नहीं आपाई क्योंकि बहुत दूर है हम वहाँ से उन्होंने स्मायरा को अपनी ब्लैसिंग्स भेज दी है इस इतने बड़े बॉक्स के अंदर तो ओपन करेंगे देखेंगे कि दादू ने स्मायरा के लिए क्या बड़े गिफ्ट भेजा है आप आज के व्लोग के अंदर तक जरूर देखना मिश मत करना तो चलो अन्बॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं यह क्या है यह है यह है मायरा का नया घर मैं दादू ने आपको बड़ा रखें दादू से पूछ लिए ना आप आपको बॉक्स देखें कि बदा चला बड़ा तो चल गया है यह क्या है वट आप इस प्लैन में शामिल थे या नहीं बिल्कुल थी आपके लिए फिर सर्प्राइज कैसे होता आपको सर्प्राइज अच्छे लगते है ना इसलिए हमने आपको नहीं बताया दादू ने हमें फोन किया था कि स्मायरा को बर्डे गिफ्ट लेकर देगो मेरे तरफ से फिर हम मार्किट गए और दादू की तरफ स अच्छा इतनी दूर से थोड़ना गिफ्ट आएगा यह यह है स्मायरा का बर्डे गिफ्ट फ्रॉन दादू और यह बार्बी थीम का है स्मायरा वाव और यहां पर लिखा हुए मलीबू हाउस और इसके अंदर क्या क्या है वो भी लिखा हुए देखो सिक्स रूम्स है वाव इतना बड़ा घर करेंगे इसका यह ना चलो इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कितने बड़े बड़े रूम्स है पाइंडी बॉक्स ओपन हो चुका है वाव इसको तो असेंबल करना पड़ेगा करना है आपको दिखाना है आपको दिखाना है और फिर खेलना है असेंबल करना है चलो करते हैं फिर असेंबल पहले देखें तो कि असेंशरीज कौन कौन सी हैं जो बाहर लिखी हुई हैं और क्या-क्या ज़रूरी चीजें हैं जो कि हाउस के अंदर होती है जब असेंबल करेंगे सबी समझ में आएगा की कौन सी चीज कैसी है यह भी कोई पार्ट्स हैं यह देखिए रोर्स हैं वाइट कलर की टूब और एक पिंग कलर की यह तो पुरा पैक कर रखें यह क्या है यह वह है स्माइरा वाश बेसन है यह देखो और इस तरफ स्टोरेज है क्यूट है ना वाव सो क्यूट क्यूट क्वालिटी अच्छी है इसकी प्रोड़क्ट की ना और यह देखो फ्लेश करने की यह हम यह डॉल के लिए आपके लिए नहीं है यह एक टेबल है औरेंज कलर का प्यारा है यह भी यह सोफा तो आपने देखिया था इसको अन्रैप करते हैं फिर देखते हैं कैसा है यह सोफा पिंक कलर का सोफा वाव उसना बड़ा थ्री सीटर है यह थ्री सीटर मुझे तो बड़ा दग रहा है नहीं थ्री सीटर यह और इसमें क्या है यह देखते हैं यह टेबल है ऐसे नहीं इसका वह होगा राउंड देखते हैं ना दुको इसको निकालते हैं बहुत पहले इसके अंदर तो कलरफुल चेर्स हैं वाव देखो देखो ओरेंज की चेर्र वेरी बीटिफुल टू है और टू है पिंक यह आपकी ड्रेस के साथ मैच हो रहा है और यह आपका फेरिट कलर है इसलिए दोनों ही अच्छे हैं यह एक पैकेट है इसके अंदर असेसरी हैं देख लेते हैं क्या-क्या है यह तो इंस्ट्रक्शन है कि कैसे इस डॉल हाउस को असेंबल करना है और यह क्या है ब्लैंकेट है और यह स्टीकर्स हैं हाँ यह स्टीकर्स हैं देखो यह भी कुछ पार्ट्स हैं हमें नहीं पता है कि ये तो जग है, Smaira देखो, अरे मुम्मा, देखू, ये क्या है, इा ये, ये ग्लास देखो, पिं कलर का, वाव, व्यू, ये पैन भी है, छोपिंग बोर्ड भी है इसके अंदर, लैडल भी है, लैडल भी है, ये देखो, शावर, बाद्रूम का शावर नाइस ये तो समयरा ये वोल्स वगेरा ही है कुछ समझ में नहीं आएगा भी तो इंस्ट्रक्शन जब देखेंगे तभी समझ में आएगा कि कौन सा पार्ट कहां जॉइंट करना है ये मुझे फ्लूर लग रहा है क्योंकि या पर कार्पेट है हाँ फ्लूर भी हो सकता है ये देखिए इसको रखो उदर पेस है क्या बस खता हो जया अराम से और ये कुछ स्टिक्स है बस अंदर को ये सारे बोर्ड ही है ये रा टेबल का राउंड इसको भी हम फिक्स कर लेंगे ये बेड़ है वो जुकते है मुझे भी नहीं पता ये कोई पार्थ है ये देखो क्या है समाहिरा ये किज़न है ये देखो गैस्टोव ये सिंक है और ये ओवन है ओवन ही है ना ओवन ये तो ओपन ही नहीं होता ये भी होगा ये फिक्स है ड्रोर्स जो है वो फिक्स है चलो इसको असेंबल करते हैं फिर देखते हैं कि जैसा पिक्चर में मलीबू डॉल हाउस बना हुआ है वैसा हम बना पाते हैं या नहीं Doll house को assemble करने में स्मायरा के पापा help करने आ गए है क्योंकि बच्चपन में इनको Doll house से खेलना बहुत अच्छा लगता था तो ये बोलते कि स्मायरा की help मैं करूंगा आप हमारा vlog shoot करो तो चलो देखते हैं स्मायरा के पापा कितना time लगाते हैं इस डॉल हाउस को असेम्बल करने में और असेम्बल होने के बाद ये डॉल हाउस कैसा लगता है। सबसे पहले गेस्ट को बिठाने के लिए ड्राइंग रूम देखो पिंक कलर का सोफा कितना क्यूट है। साथ में है और इन कलर का स्टूल ये कितना ब्यूटिफुल है। सच में बहुत ब्यूटिफुल है। ये है पॉपकॉर्ण का बॉल। खाने आपको। नहीं जब यहां पर गेस्ट बैठेंगे ना तो ऐसे में बैठने चाहिए। उनको कुछ न कुछ खाना जाहिए। इसको आप उठा भी सकते हो और इस टेबल के अंदर फिट भी कर सकते हो। जो स्पेस दिया हुए ना उसके अंदर ये देखो। ये एक मिनी बोर्ड गेम। फ्री नहीं बैठने चाहिए ना खाने के साथ सथ गेम भी खेलते रहना चाहिए। बोर्ड नहीं होंगे गेस्ट। उसके बाद हम बढ़ते हैं किचन की तरफ। ये है किचन। देखो रैफ्रिजरेटर। इसको ओपन करते हैं। देखो। वाओ। इसके अंदर तो बहुत कुछ है। और ये वेजिटेबल बोक्स है क्या। फ्रूट्स और वेजिटेबल का बोक्स है ये वाला। बस एक ही डॉर ओपन होता है। वन डॉर वाला रैफ्रिजरेटर है ना ये। अब ये आगी है हमारी किचन। देखो। माइक्रोवेव में हमने कुकिज बेक करे हैं। कुकिज कितनी है ट्वैल्व। किस किसको कुकिज पसंद है। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। जिसको भी कुकिज पसंद है। चलो एक बार फिर से बरतन बोश करने के लिए और विंडो भी दी हुई है वेंटिलेशन के लिए ताकि किचन में खाना बनाते बनाते गर्मी ना लगे और सब समायरा को देखते रहें जो भी याँ पर खाना बनाएं ये है हमारा डैनिंग एरिया ये वाइट कलर का टेबल है उसके उपर येलो कलर की प्रेट से फोर टू ग्लासीज है एक पिंक है एक ब्लू है फिर साथ में पानी की बोटल है खाना बसाता ही होगा क्योंकि खान बन रहा है किचन में और हम बैठेंगे कहां चेर्स पे टू पिंक चेर्स टू औरेंग चेर्स दोनों का कलर बहुत ही प्यारा है और यहां देखिए वॉल कितनी सुन्दर है कितने अच्छा से वॉल पेपर लगाया हुआ है और यहां पे भी विंडो है यह मिक्सर ग्राइं यह बी इसको भी हम निकाल सकते हैं ऐसे इसका लिडोपन होता है होता है ओ वाव वेरी नाइस इसमें हम शेक बनाएंगे चॉकलेट शेक यहां पर एक टेबल के उपर एक टब रखा हुए उसके अंदर है बरफ और उसके अंदर है कोल रिंग्स देखो कितने फ्लेवर्स हैं इसके अंदर पिंग कलर की कोल रिंग कॉन सी होती है देखो पता नहीं चलो हम टेस्ट करेंगे एक बार ठंडी हो जाएंगे ठीक है बैडरूम तक जाने की स्टेर्स भी है यह देखो कितने स्टेप्स हैं समायरा काउंट करो यह है बैबी रूम यह शेल्फ पर कुछ बुक्स रठी हुई है एक सॉफ्टोर रखा हुए एक पोर्ट रखा हुए और पीछे कुछ कपड़े हैं और यह बैबी का बैड है यह पर उस हो जाएगा पिंग कलर का सुन्दर है ना और यह एडर्स के लिए है बैड्स यह बैड्रूम है देखो यह ब्लैंकेट है फ्लार्ज वाला कितना क्यूट है कितना सोफ्ट है यह तो बहुत ज्यादा और बैड दिखाओ परपल कलर का बैड और अगर आपको अराम से चिल कर मैं इसको उपर कर दो ओ वाउ इसको आप अज़स्ट भी कर सकते हो जैसे होस् पर यह बैड्र है और क्लोक है आजाओ आजाओ इदर आजाओ इस तरफ भी विंडोज है दो और यह फ्लोर है जो समायरा ने पहले बोला था यह कार्पेट है उपर एक और बैड है डार्क पिंक कलर का इसके साथ ब्लैंकेट नहीं मिला ना चलो कोई बाद नहीं इसके लिए यह वाश्डूम इस तरफ से तो इसको उपन नहीं कर सकते हैं इधर जो ड्रोर्स हैं उनको आप उपन कर सकते हैं देखो देखो अंदर तो नेल पेंट्स हैं बहुत सारी इसमायरा आपके लिए और यह देखो पिंक कलर का कॉम्ब वाव कितना क्यूट है और य वाव यह ड्रायर भी हाया इसके साथ बार्बी के लिए सो क्यूट इसको बंद करो यहां पर रहे एक शावर इसको एजस्ट भी कर सकते हैं ओ इसके हाइड भी बढ़ जाती है तो यह इस तरफ टरन भी कर सकता होगा फिर आरे वाह बहुत अच्छा है यह तो इसको हम यहां प्रण है जो आपने पहले देख लिया था यह दिखो और यह पैडिकल करने के लिए अंदर फूट के सिंबल भी बने हुआ है देखो बहुत अच्छी चीज है ना और सबसे क्यूट चीज यह देखो हैंगर है कपड़े हैं करने के लिए कितना प्यारा नहीं यह भी बहुत प्यार है चलो इसको भी हैंकर देते हैं और यहां पे भी विंडोस हैं देखिए और वॉल पेपर लगा हुए है समायरा हर विंडो में आ जाती है देखने के लिए कि मैं दिखाई दे रही हूं या नहीं अब इस घर के अंदर एंटर कैसे करना है उस तरफ चलते हैं यह देख लरकी है इस तरफ हमारा विंडो सेक्शन है और यह हमारा मींडोर है ओपन करो जड़ा अंदर चलते हैं हाउस के देखो डोर ओपन हो गया अब आप एंटर कर सकते हो बार्बी के हाउस में वाओ वाओ सिंगल डोर है ना और यह जो वाश्रूम की वोल है वो इस तरह से है देखो यह भी बहुत प्यारी है फ्लार्ज वाला वोल पेपर इस पे लगा है तो यह है मेरा बार्बी थीम का मलीबो हाउस आप जब के लगा लाइक और शेयर करके बता देना तो थैंक यू दादू पोर इस लवली एड ब्यूटिफुल गिफ्ट आई लव यू आई मिस और इस डोल हाउस का एक और फीचर है कि आप इसको फोल्ड भी कर सकते हैं लेकिन सारी असेसरी जो हमने अंदर रखी है उसको पहले निकालना पड़ेगा उसके बाद यह फोल्ड होगा लेकिन हम नहीं हटाएंगे अल्री वन एंड हाफ आर लग गया हमें यह सारा सेट इसके साथ खेलेगी ओविसली इसलिए हम इसको फोल्ड नहीं करेंगे बहुत ही प्यारा गिफ्ट है एक एक चीज जूनीक है सुन्दर है आपको कैसा लगा यह समाइरा का नया डोल हाउस अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना शेयर करना फिर जल्दी मिलेंग नय व्लोग की साथ तब तक के लिए बाँ-बाई-टिक्यों